सत श्री अकाल दोस्तों तो आज मैं आपके लिए एक बहुत ही टेस्टी सब्जी लाई हूँ, जो कि है सोयाबीन आलू की। इसे हम बहुत ही अलग तरह से आज बनाएंगे, जो आपको बहुत पसंद आएगी। बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होगी, ऐसे लगेगा आप किसी ढाबे या किसी रेस्टोरेंट में खा रहे हैं। तो फिर देर न करते हुए चलिए हम अपनी आज की रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। तो इसे बनाने के लिए दोस्तों एक घंटे पहले मैंने गुनगुने पानी में एक कप सोयाबीन को भिगो दिया था। आप देख पा रहे हैं जो हमारी सोयाबीन है वो बहुत अच्छी तरह से फूल चुकी है, पानी को एब्सॉर्ब कर लिया है। तो अब हम क्या करेंगे, उसमें से पानी निचोड़ कर एक अलग प्लेट में रखते जाएंगे। आप अच्छी तरह से प्रेस कर लीजिए सोयाबीन के अंदर जितना भी पानी हो वो सारा निकल जाना चाहिए। अब जब ये सोयाबीन पानी में से निकाल देंगे, इसे हम एक साइड में रख लेते हैं। और दूसरी ओर यहाँ पर मैंने एक मिक्सर जार ले लिया है, उसमें मैं दो प्याज डालूंगी। मीडियम साइज़ के प्याज थे तो दो प्याज हमने यहाँ पर ले लिए हैं। साथ ही दो टमाटर डालेंगे। ये देखिए, जितने हम प्याज डालेंगे उतने ही हमें यहाँ पर टमाटर चाहिए। दो हरी मिर्च डाल दी स्पाइसीनेस के लिए, आप ज़्यादा तीखा पसंद करते हो तो तीन से चार हरी मिर्च का भी इस्तेमाल आप यहाँ पर कर सकते हो। साथ ही हमने यहाँ पर लहसुन की सात से आठ कलियों को छील कर तैयार कर लिया था, वो अब हम इसमें डाल देंगे। आज की रेसिपी में सबसे खास एक चीज़ जाएगी, वो होगी ये बूंदी। मेरे पास मसाला बूंदी है, आप प्लेन बूंदी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अब ये बूंदी मैंने तीन बड़े चम्मच ले ली थी, वो भी मैंने इसमें डाल दी। इन सभी चीज़ों को हमें पीसना है। इसे पीसने के लिए हमें पानी की ज़रूरत बिल्कुल नहीं लगेगी। आप इसे मिक्सी में पीस लीजिए, टमाटर पानी के रस में ही अच्छी तरह से मिक्स हो जाएंगे। तो ये देखिए अच्छी तरह से इसकी पेस्ट बन चुकी है। अब चलिए अपनी रेसिपी की तरफ बढ़ते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने कढ़ाई में छः से सात बड़े चम्मच के करीब ऑयल ले लिया है। ऑयल यहाँ पर थोड़ा ज़्यादा लेंगे क्योंकि सबसे पहले हम इसमें फ्राई करेंगे आलू। तो मैंने दो बड़े साइज़ के आलूओं को इस तरह छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लिया था। आप जैसे भी चाहें वैसे आप उन्हें कट कर लीजिए। अगर आपके पास उबले हुए आलू हैं तो आप उन्हें हल्का सा शैलो फ्राई कर लीजिए क्रिस्पी होने तक। बट यहाँ पे हम आज कच्चे आलू का इस्तेमाल कर रहे हैं, जिससे रिज़ल्ट बहुत ज़्यादा अच्छा आता है। तो हाई फ्लेम पर अच्छी तरह से जब तक हमारे आलू कुक ना हो जाएं हम उन्हें फ्राई करेंगे। तो दोस्तों अब इनका कलर जो है काफ़ी अच्छी तरह से गोल्डन ब्राउन आ चुका है। आप इसे चेक कर लीजिए। अगर आलू आपको लग रहे हैं कुक हो चुके हैं तो फिर अब हम इन्हें तेल से बाहर निकाल देंगे। हाई फ्लेम पर आलू को फ्राई किया था, अब हाई फ्लेम पर सोयाबीन को भी फ्राई करेंगे। गैस का फ्लेम आप हाई रखिए और सोयाबीन को चलाते हुए हल्का हल्का गोल्डन ब्राउन होने तक हम इसे कुक कर लेंगे। इससे क्या होगा, सोयाबीन का जो फ्लेवर है वो बहुत ज़्यादा अच्छा आएगा दोस्तों। तो इस तरह से ये देखिए, मैं आपको दिखाती हूँ, सोयाबीन का कलर काफ़ी अच्छी तरह चेंज हो चुका है। बस अब हम इसे कढ़ाई से बाहर निकाल लेंगे। तो इन दोनों चीज़ों को, आलू और सोयाबीन को एक साइड में रख लेते हैं। अब जब तक हम इन चीज़ों को फ्राई कर रहे थे तो ऑयल कढ़ाई में काफ़ी कम हो चुका है, तो बस इतना ऑयल काफ़ी है। अब हम इसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच जीरा, और जीरा को पकने देंगे। जीरा को आप बिल्कुल लो फ्लेम पर ही पकाइएगा ताकि जो जो तेल है वो टेम्परेचर उसका डाउन हो जाए। और उसके बाद हम उसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर और एक छोटा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर। और इसे लगातार चलाते हुए 10 सेकेंड तक कुक करेंगे। याद रखें, अगर आपको लगे कि तेल बहुत ज़्यादा गर्म है तो गैस का फ्लेम बंद कर दीजिएगा दो मिनट के लिए, फिर ही सूखे मसाले डालिएगा। सूखे मसाले जलने बिल्कुल भी नहीं चाहिए। अब जैसे ही हमारे सूखे मसाले थोड़े से कुक हो जाएंगे, फिर हमने जो पेस्ट बनाकर रेडी कर ली थी सभी चीज़ों की, अब हम वो इसमें डाल देंगे और इसे कुक करेंगे। इस मसाले को भूनते वक्त हम इसमें एक बड़ा चम्मच अदरक और लहसुन की पेस्ट का भी डाल देंगे। उससे इसका जो फ्लेवर है ना वो बहुत अच्छा आएगा। और इसे भी इसी स्टेज पर भून लेंगे ताकि उसका कच्चापन जो है वो ख़त्म हो जाए। पाँच से छः मिनट आप भुनिए, आप देखेंगे जो तेल है वो सेपरेट होने लगेगा। इतनी देर के बाद फिर हम क्या करेंगे दोस्तों, इसमें मटर डाल देंगे। तो मटर अगर आपके पास है तो आप इस्तेमाल करें, नहीं तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। आज की रेसिपी में मैं फ्रोज़न मटर का इस्तेमाल कर रही हूँ। अगर आप फ्रेश मटर का इस्तेमाल करेंगे तो उन्हें उबाल कर उसके बाद उसका, उसका इस्तेमाल कीजिएगा। अब हमने मटर डाल दी। अब हम क्या करेंगे दोस्तों, यहाँ पर गैस का फ्लेम बिल्कुल लो रखेंगे और बाकी के सूखे मसाले इसमें ऐड करेंगे। एक छोटा चम्मच नमक, डेढ़ छोटा चम्मच धनिया पाउडर, आधा छोटा चम्मच पिसी हुई काली मिर्च का पाउडर और यहाँ पे हमने डाला है आधा छोटा चम्मच गरम मसाला। मसाले आप अपने अकॉर्डिंग डालिए, जितना भी चटपटा आप पसंद करते हो वो आप इसमें आराम से ऐड कर लीजिएगा। और इसे मिक्स कर कर हम ढक्कन लगाकर चार से पाँच मिनट छोड़ देंगे। उतनी देर में जो हमारा मसाला है वो भी अच्छी तरह से कुक हो जाएगा, भुन जाएगा और मटर भी अच्छी तरह से कुक हो जाएंगे। तो ऑलमोस्ट पाँच से छः मिनट हो चुके हैं दोस्तों। अब हम इसे ओपन कर लेते हैं। अभी देखिए बहुत अच्छी तरह से खुशबू आ रही होगी, बहुत बढ़िया खुशबू आएगी आपके किचन में इसकी मसाले के भुनने की। अब हम इसमें डालेंगे आलू और सोयाबीन जो हमने पहले से ही कुक करके रखे हैं, फ्राई करके रखे हैं। तो अब हमें हमारी जितनी भी चीज़ें हैं वो सभी अच्छी तरह से कुक हैं, हमें कुछ ज़्यादा पकाना नहीं है इसमें। तो पहले आप इन सभी चीज़ों को आपस में मिक्स कर लें, दो से तीन मिनट अच्छी तरह से मिक्स कर लें। और जब हम इसे भुन रहे होंगे ना, उसी स्टेज में हम इसमें डालेंगे कसूरी मेथी। तो दोस्तों कसूरी मेथी अगर आपके पास है तो ज़रूर इस्तेमाल कीजिएगा, उससे इस रेसिपी के फ्लेवर बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। कसूरी मेथी को मिक्स कर लेना है और फिर पाँच से छः मिनट हम वेट करेंगे कि सभी चीज़ें आपस में अच्छी तरह से भुन जाएं। उसके बाद दोस्तों हम इसमें डालेंगे पानी। तो अगर आप थोड़ी ज़्यादा ग्रेवी वाली रेसिपी पसंद करते हैं या ग्रेवी चाहते हैं तो एक गिलास बड़ा पानी का डाल दीजिए। मैंने उसी जार में जिसमें सारे मसाले पीसे थे उसमें आधा ग्लास पानी का डाल दिया है, क्योंकि मैं आज की रेसिपी में थोड़ी गाढ़ी गाढ़ी सी ग्रेवी बना रही हूँ। आप ज़्यादा पानी चाहते हैं तो इसी स्टेज पर ऐड कर लीजिएगा, वरना बाद में डालेंगे तो फिर कच्चा लगने लगेगा। तो पानी को मिक्स कर लेते हैं।
साथ ही हम इसमें डाल देंगे काफ़ी सारा बारीक कटा हुआ हरा धनिया। उसे भी मिक्स करके हम क्या करेंगे, लो फ्लेम पर 10 से 15 मिनट इसे कुक होने देंगे, ताकि हमने जो ग्रेवी बनाई है वो सोयाबीन उसे एब्सॉर्ब कर ले, ताकि सोयाबीन के अंदर उस ग्रेवी का पूरा फ्लेवर आ जाए। इसीलिए हम इसे ढक्कन लगाकर 10 मिनट छोड़ देंगे। 10 मिनट के बाद दोस्तों मैं आपको दिखाती हूँ हमारी सब्जी बनकर बिल्कुल तैयार है और इतनी टेस्टी बनेगी कि बस इसका कोई जवाब नहीं है। बहुत ही आसान भी है इसे बनाना। अब दोस्तों यहाँ तक आप चाहें तो इसे सर्व कर सकते हैं, बट अगर आप इसके अंदर एक और फ्लेवर डालना चाहते हैं, क्रीमी फ्लेवर, तो हम इसमें डालेंगे दो बड़े चम्मच मलाई के या फ्रेश क्रीम अमूल की अगर आपके पास हो तो आप वो डाल लें। बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहें तो डालें, नहीं तो स्किप भी कर सकते हैं। इससे क्या होगा, एक थोड़ा सा स्मूथ फ्लेवर इस रेसिपी के अंदर आ जाएगा। तो क्रीम डालकर बस हम इसे मिला लेंगे और फिर अब हम इसे गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। हमारी बहुत ही टेस्टी और यूनिक सी आलू soyabean ki sabji बनकर तैयार है। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे भी बताइएगा कि आपकी रेसिपी कैसी बनी।